प्रोजावाद का काफी समय तक चार्ज सम्हाला फिर उसके बाद सामली का काफी समय तक चार्ज सम्हाला गुंडे बदमास अपराधी माफियाओं को जेल की सलाखों के पीछे भेज दिया। कानुन विवस्था खोले कर खास मुलकात करते हुए पूछा तो उन्होंने बताया कि हमेशा पराधियों के पीछे पड़ा हूँ गरीब असहाय वजनपत के जनता के बीच जाकर मदद करूँगा किसी भी सूरत में गुंडे माफिय अपराधियों को आगे बढ़ने नहीं दूँगा और जल्द ही जेल की सलाखों के पीछे होंगे और हमेशा रोजाना की तरह जनता दर्बार में गरीब असहाय लोगों की मदद भी करूँगा फ्रोजाबाद से जिला समवादाता सौरास सिंग की रिपोर्ट एसके एच न्यूज कानून ब्यवस्था चाक चौबंद रखना अच्छा रखना यह हमारी पुलिस की प्राथ्मिक्ता रहती है और रहेगी कि सभी के साथ समान ब्यवहार किया जाएगा कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा चाहे वह किसी भी जाती धर्म राजनीतिक पार्टी या किसी भी तरह का तबके का हो सबके साथ हमारी पुलिस बिना भेदभाव के अच्छा ब्यवहार करेगी केवल अपराधी और अपराधिक तत्तों अपराधिक मानसिक्ता वाली लोगों के पीछे हम पढ़ने का हमारा आदत है और हम उसकी पीछे पढ़ेंगे पुलिस की प्रात्मिक्ता भी रहेगी कि जो हार्ड कोर अपराधी हैं उनको उनकी सही जगह पहुँचाया जाए वो समाज में खुला ना घुमने पाएं इस प्रात्मिक्ता को हमने पूरी पुलिस टीम को बता दिया है हमारे एस पी देहाद और एस पी सिटी दोनों ही बड़े ही कॉम्पिटेंट आफिसर हैं और पूरी टीम भावना के साथ हम लोग काम करेंगे लेकिन हमारा पूरा मकसद यही रहेगा कि किसी असहाय का किसी गरीब का उत्पिड़न कतई ना होने पाए और कोई अपराधिक तत्वर कितना भी रसूखदार क्यों ना हो वो बचने नहीं पाएगा यही हमारी प्रात्मिक्ता रहेगी जी तो यह अपराधियों के पीछे पढ़ने का मुझे सौख है मैं अपने राउल के साथ सहे हो कि अपने स्वराधिक स्वर्वजाबाद